अमेरिका के एक बहुत बड़े आर्टिस्ट फोटोग्राफर चक क्लोज कहते हैं कि amateur looks for inspiration and rest of us get up and go to work. जो लोग बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं हैं आर्ट में, वो सोचते हैं कि यार किसी चीज़ को हम देखें, किसी चीज़ से इंस्पायर हो, तब जाके थोड़ा कहीं मूड बनेगा हमारा ड्राइंग करने का, पेंटिंग करने का। लेकिन अगर आप इसको डेली काम की तरह इसको फिक्स कर लो, जैसे आप डेली खाना खाना आपके लिए ज़रूरी है, ड्राइंग जब तक नहीं करो रात सोने से पहले तक, अगर पूरे दिन में आपने कोई ड्राइंग नहीं की है, आर्ट से रिलेटेड कोई काम नहीं किया है, तो सोने से पहले कभी भी, दिन भर में कभी भी थोड़ा टाइम निकाल के आर्ट को दो, तब जाके एक सुकून भरी नींद लो। और ये आप डेली की हैबिट बनाओगे तब जाके आपका वो पेस आएगा, जल्द से जल्द सीख सकोगे आप। बहुत लोगों में से आप लोगों का, बहुत लोगों का मैसेज ये था कि सर मैं अभी इस स्टैंडर्ड में हूँ, अभी मैं इस कॉलेज में पढ़ रहा हूँ, तो मैं टाइम नहीं दे पाता ज़्यादा आर्ट को, पर मैं देना चाहता हूँ। देखो मैं क्या करता था, स्कूल जब चल रहा होता था तो उसके बीच में जो गैप मिलता था, बीच में कोई टीचर नहीं आए, टीचर एब्सेंट है कभी, या फिर कोई गैप मिल गया, एक टीचर से दूसरे टीचर के आने के बीच में जो गैप मिल गया, उसके बीच में मैं अपने रफ, जो मेरे पास कॉपी होती थी एक रफ कॉपी, उसमें ड्रॉ करता था। और जब भी आप इस स्टेज में ड्रॉ करो, आप बिल्कुल भी ये मत सोचो कि मुझे एक बहुत बड़ा आर्टिस्ट बनना है, मुझे आगे चल के आर्ट में करियर बनाना है, मुझे अपने आर्ट को इम्प्रूव करना है, ये सब छोड़ दो, ये सब छोड़ दो। जेस्पर जोन्स अमेरिका के एक बहुत बड़े आर्टिस्ट थे, उनका ये बोलना था कि to be a good artist you have to give up everything, even the desire to become a good artist. अगर आपको आर्टिस्ट बनना है तो आपको बहुत सारी चीज़ें छोड़नी पड़ेगी और ये सोच भी छोड़ना पड़ेगा कि मुझे आर्टिस्ट बनना है। अगर आप ये सोचते रहोगे कि मुझे आर्टिस्ट बनना है, मुझे आर्ट में करियर बनाना है, आर्ट की फील्ड में जाना है, तो ये जब टेंशन बन जाएगा ना, ये जो सोच है ये टेंशन बन जाती है, आप काम में ध्यान नहीं दे पाओगे। एकदम चिल्ड रहो, फ्री माइंडेड रहो, रिलैक्स्ड रहो। अभी आपका टाइम है सीखने का। जब भी कोई पेपर रफ कॉपी आपके पास है, उसमें कुछ कार्टून बना दिया, कुछ फनी ड्राइंग बना दी, ये सब भी अगर आप कर रहे हो, कोई डूडल कर दिया, 5 मिनट का टाइम है आपके पास, कोई डूडलिंग कर दिया, तो वो सब भी आपको इंप्रूव करने में हेल्प करेगा। उससे आपका दिमाग का जो प्रोसेस है वो स्पीड होगा। तो कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे पॉइंट्स रख रहा हूँ, इन पॉइंट्स पे आप ज़रूर ध्यान देना, और यही चीज़ मैंने भी की थी, बहुत हेल्प करती है। अगर आपके रिलेटिव्स वगैरह, आपके जो रिश्तेदार वगैरह हैं, जान पहचान के कुछ लोग हैं जो आपको आर्ट के लिए मोटिवेट नहीं करते बल्कि डीमोटिवेट करते हैं, और अक्सर यही होता है, तो आप उनसे बातचीत कम कर दो, इनफैक्ट बंद कर दो। फ़ोन पे अगर बात होती है, अगर आसपास रहते हैं तो आना जाना अभी कम कर दो, बंद कर दो, दूर रखो अपने आप को उन सब लोगों से जो आपको डिमोटिवेट करते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ऐसे लोग से दोस्ती रखो। आपके बहुत सारे दोस्त होंगे, उनमें से कुछ ऐसे दोस्त होंगे जो आपके आर्ट की, आपके काम की सराहना करते होंगे, आपकी तारीफ़ करते होंगे, ऊपर ऊपर तारीफ नहीं, आपके वर्क को देख के उनको भी मज़ा आता होगा। आपको बोलते होंगे चल यार आज कुछ नया बना के दिखा यार, थोड़ा सा कुछ तो ऐसा होता होगा उनकी बातों में जो आपको अच्छा लगता होगा। उनसे बातचीत रखो। तीसरी चीज़, इंटरनेट पे, फेसबुक वगैरह पे आर्ट रिलेटेड जो फील्ड में है, आर्ट की फील्ड में है, उनको फ्रेंड्स बनाओ। फेसबुक में उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजो जो आर्ट की फील्ड में है। बहुत काम करता है। मैं आपको बता रहा हूँ, जब मैं शुरू शुरू में फेसबुक पे आया था तो उस समय तो इतना नहीं पता था। धीरे धीरे जब मैंने देखा कि कई सारे आर्टिस्ट हैं फेसबुक में, तो मैंने उनको बहुत सारे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजे। अभी मेरे जितने फ्रेंड्स हैं उनमें मैक्सिमम लोग आर्टिस्ट हैं। बहुत सारे लोग आर्ट के रिलेटेड या तो आर्ट की फील्ड में एज एन आर्टिस्ट काम कर रहे हैं, या फिर और कोई फील्ड में है जो आर्ट से रिलेटेड हो, जो एग्जीबिशन करवाते हैं, क्यूरेटर्स हैं, आर्ट के कलेक्टर्स हैं, आर्ट की चीज़ों से रिलेटेड, आर्ट के फील्ड से रिलेटेड जो लोग हैं उनसे दोस्ती बनाओ आप सोशल मीडिया पे। जब भी आप सोशल मीडिया ऑन करोगे ऐसे लोग दिखेंगे आपको, हमेशा फील होते रहेगा कि यार आसपास लोग हैं आर्ट की फील्ड में जो काम कर रहे हैं, तो आपको एक मोटिवेशन अपने आप मिलते रहेगा। चौथी चीज़, घर पे कहीं पे भी अगर आपका अलग से रूम है तो बहुत बढ़िया, अगर अलग से रूम नहीं है तो एक छोटा सा कोना बना लो जहाँ पे आप अपने फेवरेट आर्टिस्ट के वर्क, आपको जो चीज़ें इंस्पायर करती हैं, अगर कोई बुक है आर्ट से रिलेटेड, या फिर कोई एक आर्टिस्ट है जिसकी कोई कोटेशंस है, कोई लाइन्स है, कोई मोटिवेशनल लाइन है, अगर आपको अच्छी लगती है उसकी प्रिंट निकालो, अपने सामने चिपकाओ उसको। डेली उठो, डेली उसको देखो, उसको पढ़ो डेली। कोई फेवरेट आर्टिस्ट है उसको सामने लगाओ। मुझे MF Hussain sir बहुत अच्छे लगते थे, अच्छे लगते हैं ऑब्वियसली। बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जो मुझे बहुत इंस्पायर करते हैं, उनका वर्क मैं कोशिश करता हूँ कि उनके वर्क्स की प्रिंट अगर मुझे मिल जाए तो मैं ले आता हूँ। MF Hussain sir की एक वर्क का प्रिंट मुझे मिला था दिल्ली आर्ट गैलरी से, उसको मैंने प्रिंट करवा के घर में फ्रेम करा के रखा है। तो जो भी आपको इंस्पायर करे, कुछ आर्ट से, art related material, art related quote, जो भी इंस्पायर करे उसको सामने रखो, आप इंस्पायर फील करोगे। और एक बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, आपका पूरा दिन में आप यूट्यूब चलाते हो, बहुत सारी चीज़ें देखते हो, कॉमेडी वीडियोस देखते हो, आप कोई मूवी के कुछ सीन्स वगैरह देख रहे हो, एक्शन कुछ कोई और वेब सीरीज वगैरह है, कुछ भी आप देख रहे हो, उसको कट डाउन करो, ज़्यादा टाइम दो अपने आर्ट के ट्यूटोरियल्स देखने में। जब मैंने 4 to 5 years पहले जब मैं थोड़ा सीरियस होने लग गया था आर्ट में, तो मैंने चालू कर दिया था आर्ट के ट्यूटोरियल्स देखना।
इंडिया के आर्टिस्ट हों या इंटरनेशनल आर्टिस्ट हों, जिनका वर्क मुझे अच्छा लगता था, जिनका स्टाइल मुझे अच्छा लगता था वर्क का, उनकी वीडियोस आप देखना शुरू करो। आप चाहो तो मेरी वीडियोस देख सकते हो अगर आपको अच्छी लगती हो तो, वरना किसी और आर्टिस्ट के जो आपको इंस्पायर कराते हैं, जो आपको इंस्पायर्ड फील करवाते हैं, उनके वीडियोस डेली बेसिस पे, उनके और बाकी सब आर्टिस्ट के जितने आपको आर्टिस्ट अच्छे लगते हैं उनके वीडियोस आप डेली बेसिस पे देखो। अगर आपको 4 वीडियो सपोज आपने डिसाइड किया कि मैं देखूंगा, अगर आपको कभी बोर भी लग रहा है ना तो उसको कंप्लीट करो एक वीडियो को। अगर आपको वो टॉपिक बोर भी लग रहा है जिस टॉपिक पे वो आर्टिस्ट बात कर रहा है, तब भी उस टॉपिक को पूरा देखो अच्छे से एंड तक। धीरे धीरे आपकी हैबिट बन जाएगी कि उनकी बातें एब्जॉर्व करना सीखोगे आप। शुरू शुरू में मन नहीं करता अगर कोई टॉपिक थोड़ी सी बोरिंग होती है तो, क्योंकि अभी आप सीख रहे हो, अभी आप एंटरटेनमेंट नहीं खोज रहे हो। अगर आप आर्ट की फील्ड में सीरियसली सीखना चाहते हो, जल्द से जल्द इंप्रूव करना चाहते हो, तो बहुत जल्दी है कि आर्ट से रिलेटेड चीज़ ही अपने अंदर डालो। उसी से रिलेटेड चीज़ डालोगे, उसी से रिलेटेड चीज़ ही निकलेगी, आप ज़्यादा प्रोडक्टिविटी के साथ काम कर पाओगे। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना है आपको किसी ऐसे चीज़ को जो आपको आर्ट की जर्नी में हेल्प ना करें। अगर मम्मी पापा, किसी किसी के मम्मी पापा भी सपोर्ट नहीं करते हैं, ऐसा भी होता है, और वो अनफॉर्चुनेटली आप बहुत डिस्ट्रेसिंग होता है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, देखो मम्मी पापा एक बार बोल देते हैं कि नहीं यार क्या कर रहा है ये, क्या कर रही है ये, अभी किसी और चीज़ में ध्यान दे, वो बोल के चले जाते हैं, डांट के चले जाते हैं, लेकिन उनकी बात को सुन लो, समझ लो। लेकिन आप अगर फोकस हो, पैशनेट हो, तो आर्ट के बारे में नॉलेज गेन करते रहो, जानते रहो कि आर्टिस्ट लोग कैसे काम कर रहे हैं, वर्ल्ड में आर्टिस्ट लोग क्या क्या काम करते हैं, कैसे वो अपने पहले जब छोटे थे तब कैसे बनाते थे, अब कैसे बना रहे हैं, क्या किया था उन्होंने, कैसे प्रैक्टिस की थी, अभी क्या कर रहे हैं, पहले क्या करते थे, पहले के आर्टिस्ट कैसे थे, ये सब कुछ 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 पढ़ते रहो। क्योंकि पेरेंट्स लोगों को इन सब फील्ड के बारे में नहीं पता होता, इसलिए वो बोल देते हैं। उनकी बात को दिल पे लेके मत बैठो यार। आप लोगों का बहुत सारा मैसेज होता है कि ऐसा जब वो बोलते हैं पेरेंट्स, मुझे अगर कोई ऐसा बोल देता है तो यार बहुत हर्ट फील होता है। ऑब्वियसली हर्ट तो होगा ही, आप आर्ट से इतना प्यार करते हो, हम किसी चीज़ से इतना प्यार करते हैं, उसके खिलाफ कोई बोल दे, बुरा तो यार लगता ही है, पर उसको दिल पे लगने मत दो। आप ये सोचो कि पेरेंट्स इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनको इस बारे में नहीं पता, आपको पता करना है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस चीज़ के बारे में पता करने की। एक्सक्यूज़ बनाना छोड़ दो, एक्सक्यूज़ बहुत सारे मिल जाते हैं। आपको ध्यान देना है, आपको अपने वर्क पे ध्यान देना है, अपनी क्वालिटी को बढ़ाना है। एक लाइन मैंने सुनी थी जो मुझे बहुत इंस्पायर की थी, आप जो करना चाहते हो उसमें और अगर आप जो करना चाहते हो वो नहीं कर पाते हो, उन दोनों के बीच में जो गैप होता है वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होती है कि आपने अपना एफर्ट 100% नहीं डाला। मैंने जो जो पॉइंट्स बताया उन पे काम करो, अपना एनवायरनमेंट इस तरीके से सेट करो कि आप अपने आप मोटिवेटेड फील करने लग जाओ। आपको सोचना नहीं पड़े कि आज मैं क्या बनाऊं, क्या करूं, कैसे करूं। सामने जब आर्ट रिलेटेड चीज़ रहेगी, आर्ट रिलेटेड चीज़ सुनोगे, आर्ट रिलेटेड चीज़ देखोगे, आर्ट रिलेटेड चीज़ पढ़ोगे, ऑनलाइन जाओगे, आर्ट रिलेटेड जो फील्ड में है वो दोस्त आपके रहेंगे, आपके जो दोस्त यार हैं उनमें से वो लोग रहेंगे जो आपके आर्ट की सराहना करते हैं। जब ऐसा माहौल बन जाएगा तब आएगा असली मज़ा आपको काम करने में। और ऐसा ही मैंने धीरे धीरे अपने साथ किया था। किसी को भी फेवरेबल सिचुएशन नहीं मिलती है। ऐसा सिचुएशन आप अगर आप बनाते हो, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन जब बन जाएगी तब आप देखना कितने स्पीड से आप चीज़ें सीखना चालू करोगे। एक किसी महाभारत वगैरह में किसी में देखा था, उसमें बोलते हैं कि जो योद्धा होते हैं उनको नींद और आलस, ये जो दो चीज़ है सबसे बड़ा उनका शत्रु होता है। तो जब भी आपको लगे ना कि यार आलस लग रहा नहीं बनाऊं, या फिर नहीं यार मज़ा नहीं, अब अच्छा नहीं बन रहा, थोड़ा सा डिमोटिवेट फील करो, तो ये सब चीज़ सोचो, कुछ ऐसी बात अपने आप को बोल दो कि तुरंत आपको लगे कि नहीं अब तो मैं ऐसा बनाऊंगा कि जो पहले जितने भी ड्राइंग थे सब फेल हो जाएंगे, सब रिकॉर्ड अपना मैं तोड़ दूंगा, इतना सुंदर बनाऊंगा, इतना अपना बेस्ट दूंगा कि मज़ा आ जाएगा। तो कुछ चीज़ें जब आप इस टाइप की चीज़ें देखते हो ना, जब आप मोटिवेशनल चीज़, आर्ट से रिलेटेड जो बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं उनकी बातें, उनकी स्पीचेस सुनते हो, तो आपका माइंड उस तरीके से सोचता है, उस तरीके से आप रिएक्ट करोगे सिचुएशन में। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मेरी कोशिश थी यार कि जो मैंने एक्सपीरियंस किया है, जैसा मैं करता था, जिससे मुझे हेल्प मिलती थी, मैं उसको एज it is share कर सकूं। तो मैं चाहता हूं कि कहीं ना कहीं हम एक कनेक्शन बनाएं, एक कुछ ना कुछ किसी ना किसी को एक बात क्लिक ऐसी कर जाए जिससे वो मोटिवेट हो जाए, जिससे वो इंस्पायर हो जाए, जिससे वो उसकी जो माइंड में जो स्ट्रेस है वो थोड़ा तो कम हो। तो ये कोशिश है, अगर आप सपोर्ट करोगे, अगर आपको अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.